नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel mahadev yogi पर। आज हम बात करेंगे patanjali की ओर से आने वाले पंचसकार चूर्ण के बारे में। पंचसकार चूर्ण दूसरी भी कई सारी कंपनियां बनाती है, आप किसी का भी ले सकते हैं। आज की वीडियो में हम जानेंगे पंचसकार चूर्ण क्या फ़ायदा करता है हमारे शरीर के लिए, इसका इस्तेमाल हमें कब करना चाहिए और किस प्रकार से करना चाहिए, कितनी मात्रा में करना चाहिए, क्या है इसके फ़ायदे नुकसान, इन सब के बारे में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये जो पंचसकार चूर्ण है, जैसे इसके नाम में है पंच, तो पांच प्रकार के आयुर्वेदिक औषधियों को मिलाकर इस चूर्ण को बनाया जाता है। तो चलिए जानते कौन सी है वो आयुर्वेदिक औषधियाँ। इसमें सनाई, सौंठ, सौंफ, सेंधा नमक और छोटी हरड़, इन पांच तत्वों को मिलाकर इस चूर्ण को बनाया जाता है। और इस चूर्ण का मुख्य जो काम है, आपके पेट को साफ रखना, कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्ज की समस्या को दूर करना। कॉन्स्टिपेशन को मदर ऑफ डिजीज कहा जाता है, बहुत सारी बीमारियों की जड़ है। जिनको भी कॉन्स्टिपेशन की समस्या है उनके अंदर बहुत सारे प्रकार की बीमारियां आ जाती है। जिनका पेट साफ रहता है, हाजमा दुरुस्त रहता है, वो लोग बीमार नहीं पड़ते, चुस्त और दुरुस्त रहते हैं, बीमारियों से दूर रहते हैं। तो पाचन तंत्र को सुधारने के लिए और कॉन्स्टिपेशन को दूर करने के लिए दवा जो है बहुत ही इफेक्टिव है। इसके अलावा बदहजमी की समस्या, गैस की समस्या और बवासीर की समस्या, इन समस्याओं में भी इसका उपयोग काफ़ी मात्रा में होता है और काफ़ी असरदार भी है। अगर हम इसके Dosage की बात करें तो पहले तो 8 से 10 साल से छोटे बच्चों को तो इसको देना ही नहीं है। 10 से 15 साल के जो बच्चे हैं, 2-2 ग्राम रात को सोने से पहले गुनगुने पानी के साथ, और जो बड़े हैं 16 साल के ऊपर वाले एज के हैं, प्रॉब्लम के अनुसार 2 ग्राम से लेके 5-6 ग्राम तक रात को सोने से पहले बस एक बार गुनगुने पानी के साथ लेना है। अगर आप इसकी ज़्यादा मात्रा लेते हैं तो आपको लूज मोशन की समस्या हो सकती है, इसलिए ज़्यादा मात्रा में लेना नहीं है। 2 से 5-6 ग्राम तक ही लेना है, जितने भी आपकी समस्या है उसके ऊपर गुनगुने पानी के साथ, और बस एक बार रात को सोने से पहले। अगर इस प्रकार से आप इसको लेते हैं तो कॉन्स्टिपेशन की समस्या, बदहजमी की समस्या, गैस की समस्या और बवासीर की समस्या, ये समस्याएं दूर हो जाएगी। तो दोस्तों, ये थी कुछ जानकारी patanjali की तरफ से आने वाले पंचसकार चूर्ण के बारे में। इसी प्रकार से और जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद।